वेलकम स्टूडेंट्स, आज फिर से एक इंटरेस्टिंग चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, SOCIAL HEALTH, जो आपका नाइन्थ चैप्टर है। सो, इसका PART:1 देखते हैं। स्टार्टिंग वीडियो, फर्स्ट वीडियो है जो इस चैप्टर का, वो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि क्या है SOCIAL HEALTH। सो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स।
सो स्टूडेंट्स, आज आपका एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, SOCIAL HEALTH स्टूडेंट्स। इसके पहले हमने, अ, एक चैप्टर ख़त्म किया था students, cell biology and biotechnology. इसको ऐड करके हमारे तीन चैप्टर्स ख़त्म हो गए हैं और आपको पढ़ना भी है और इसका जो भी एक्सरसाइज है वो आपको करना है स्टूडेंट्स। ये जो भी एक्सरसाइज वो आपको करना है और किसी में अगर आपको डाउट है तो आपको पूछना है स्टूडेंट्स। आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, SOCIAL HEALTH। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है स्टूडेंट्स। आज के सिचुएशंस को अगर हम देखें तो ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है जैसे कि कोरोना की सिचुएशन है, तो ये भी आपको, अ, ध्यान देना है कि हमें कैसे अपना SOCIAL HEALTH बना के रखना है इस टाइम में भी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है students. So SOCIAL HEALTH chapter start करने से पहले जो आपका नाइन चैप्टर SOCIAL HEALTH है, पहले आपको समझना है कि SOCIAL HEALTH होता क्या है, SOCIAL HEALTH का मीनिंग क्या होता है। सो SOCIAL HEALTH का मीनिंग यही नहीं होता है स्टूडेंट्स कि आप सिर्फ फिजिकली फिट हों स्टूडेंट्स, आप अपने सोसाइटी में भी हेल्दी होने चाहिए, सोसाइटी में भी आप, आप घुले मिले होने चाहिए, सोसाइटी में भी आप जिनसे भी बातें कर रहे हैं वो आपसे सेटिस्फाई होना चाहिए और आपका किस तरह से बिहेवियर आपके सोसाइटी में है वो आपका SOCIAL HEALTH डिसाइड करेगा स्टूडेंट्स। अगर आपका बिहेवियर अच्छा है, आप अपने, अ, सामने वाले से जिससे आप बात कर रहे हैं उससे हरदम आप सेटिस्फाई करते हैं अपनी बातों से, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो SOCIAL HEALTH, आपके सोसाइटी में जो आपकी हेल्थ है वो काफ़ी अच्छी है स्टूडेंट्स। सो SOCIAL HEALTH का मतलब ये होता है। और देखते हैं आगे क्या है स्टूडेंट्स। सो आज का जो सिचुएशन चल रहा है उसमें SOCIAL HEALTH रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आज के सिचुएशन में कैसा है स्टूडेंट्स कि इसका सब लोग, सभी लोग जो होते हैं वो दूर दूर होते हैं, तो इसमें SOCIAL HEALTH को मेंटेन करना बहुत ही, अ, डिफ़िकल्ट हो जाता है क्योंकि आप एक दूसरे से बातचीत नहीं कर पाते हैं स्टूडेंट्स। सो हमें टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करना पड़ता है अपनी SOCIAL HEALTH को मेंटेन करने के लिए, दूसरों से बात करने के लिए, अ, दूसरों से एक रिलेशनशिप बनाने के लिए स्टूडेंट्स। सो आप एक अच्छा रिलेशनशिप अपने सोसाइटी में बनाते हैं तो उसे ही हम क्या बोलते हैं, SOCIAL HEALTH बोलते हैं। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? SOCIAL HEALTH बोलते हैं।
सो देखते हैं आगे। Earlier we have studied the importance of physical health, cleanliness and staying healthy. However, the concept of health does not end with it only. So students, इससे पहले आपने पढ़ा होगा कि फिजिकल हेल्थ क्या होता है, मतलब आपके बॉडी की हेल्थ, क्लीननेस, साफ साफ सुथरा और स्टेइंग हेल्दी। मतलब आपने इसके पहले अपने बॉडी के बारे में पढ़ा था कि आप अपने बॉडी को किस तरह से हेल्दी रख सकते हैं, किस तरह से क्लीन रख सकते हैं, किस तरह से आप फिजिकली हेल्दी रह सकते हैं, ये आपने पहले पढ़ा होगा। पर जो हेल्थ का कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ फिजिकली नहीं ख़त्म होता, आपके बॉडी पे ही नहीं ख़त्म होता, आप सोशली कितना एक्टिव हो, सोशली कितना आप घुले मिले हो, वो भी आपकी हेल्थ होती है स्टूडेंट्स, उस पर भी आपकी हेल्थ क्या होती है, डिपेंड होती है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे देखते हैं, classify your classmate into following groups depending upon the observation for a week. तो क्लासिफिकेशन होता है स्टूडेंट्स, आपने एक वीक तक क्या किया है, अपने क्लासमेट्स को, अपने जो क्लास में है आपके, उन्हें आपने ऑब्जर्व किया है और उसमें से आपने कुछ एक ऑब्जर्वेशंस निकाले हैं। तो ऑब्जर्वेशन रिजल्ट क्या निकले हैं स्टूडेंट्स कि कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं वो हाईली इंटरेक्टिव होते हैं, कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं वो ओकेजनली इंटरेक्टिव होते हैं और कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो नॉन इंटरेक्टिव। तो हाईली इंटरेक्टिव मतलब क्या होगा स्टूडेंट्स, वो आपको हर जगह मिल जाएंगे, मतलब हर एक कॉम्पिटिशन्स में वो पार्ट लेंगे, टीचर से वो हाईली इंटरेक्टिव रहेंगे, टीचर से बहुत बातें करेंगे, बहुत सारे उनके दोस्त होंगे स्टूडेंट्स, और वो हरदम ग्रुप में फॉर्म करेंगे, ग्रुप में बातचीत करेंगे। वो क्या होते हैं, हाईली इंटरेक्टिव। ओकेजनली इंटरेक्टिव मतलब क्या होगा स्टूडेंट्स, ओकेजनली इंटरेक्टिव मतलब किसी ओकेजन पे वो क्या करेंगे, घुले मिलेंगे। जैसे फिफ्टीन अगस्त को हो गया तो वो आ गए स्पीच देने स्टूडेंट्स, वहाँ पे वो घुले मिले, फिर वो चले गए स्टूडेंट्स। सो ऐसे स्टूडेंट्स को क्या बोलते हैं, जो ओकेजनली इंटरेक्टिव, मतलब कुछ समय के लिए, कुछ ओकेजन्स पे, कुछ फेस्टिवल्स पे वो मिलते हैं, तो क्या होगा, ओकेजनली इंटरेक्टिव होगा। जैसे कि आपका बर्थडे हो गया, बर्थडे में आपके क्या होता है, बहुत सारे दोस्त आते हैं और जो हाईली इंटरेक्टिव दोस्त रहते हैं वो आपसे रोज़ मिलेंगे, पर ओकेजनली इंटरेक्टिव क्या होगा, जब आपका बर्थडे होगा, जब आपकी वेडिंग्स होगी तो वो मिलते हैं स्टूडेंट्स। तो वो ऐसे स्टूडेंट्स क्या होंगे, वैसे दोस्त क्या होंगे आपके, ओकेजनली इंटरेक्टिव होंगे। नॉन इंटरेक्टिव मतलब उन्हें किसी से फ़र्क नहीं पड़ता, वो कहीं किससे भी वो इंटरेक्ट नहीं करेंगे, ना आ, किसी और से इंटरेक्ट करेंगे ना आपसे इंटरेक्ट करेंगे, वो अपने ही धुन में मस्त रहेंगे स्टूडेंट्स। सो वो होते हैं नॉन इंटरेक्टिव स्टूडेंट्स। सो ऐसे आप ऑब्जर्वेशंस निकालते हैं तो इससे क्या मालूम पड़ता है, जो हाईली इंटरेक्टिव स्टूडेंट्स होते हैं वो उनका जो SOCIAL HEALTH होता है बहुत ही अच्छा होता है। ओकेजनली इंटरेक्टिव का भी SOCIAL HEALTH भी अच्छा होता है, बट जो नॉन इंटरेक्टिव होते हैं वो सोशली हेल्दी नहीं होते हैं स्टूडेंट्स। भले वो फिजिकली हेल्दी हों पर वो सोशली हेल्दी नहीं होंगे स्टूडेंट्स।
अब यहाँ पे दिया है students factors affecting the social health. अब ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स, ऐसे कौन-कौन से, अ, चीज़ें हैं जो आपके SOCIAL HEALTH को अफेक्ट कर जाती हैं, आपके SOCIAL HEALTH को क्या करेंगी, अफेक्ट करेंगी। तो पहला है स्टूडेंट्स फाइनेंशियल स्टेटस। अब फाइनेंशियल स्टेटस मतलब होता है आपके पास, अ, फाइनेंस कितना है, आपके पास पैसे कितने हैं। अगर आप गरीब हो तो आप सोशली अच्छे से घुल नहीं पाते हो। आपने देखा होगा कि जो गरीब पर्सन रहता है, जो जिनके पास ज़्यादा पैसे नहीं होते, वो थोड़ा सा, अ, दब के रहते हैं, तो वो क्या होते हैं, वो घुल नहीं पाते, सोशली घुल नहीं पाते, इसलिए उनका जो SOCIAL HEALTH होता है फाइनेंशियल स्टेटस से भी क्या होता है, अ, इफेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पे एक, अ, दिया है स्टूडेंट्स गार्डन्स। अब देखो स्टूडेंट्स क्या होता है, अगर गार्डन एरिया में एक है, अगर गार्डन्स जो एरिया में एक हैं तो हम सोशली मिल सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग वहाँ पे आएँगे, एरिया के पूरे लोग वहाँ पे आए। अब एक ही एरिया में अगर हम पाँच छः गार्डन्स बना दें तो अब क्या होगा स्टूडेंट्स, लोग बढ़ जाएँगे, और लोग बढ़ जाएँगे तो क्या होगा, ज़्यादा बातचीत दोनों में नहीं होगी, किसी में बातचीत नहीं होगी। तो इस तरह से क्या होगा, SOCIAL HEALTH डिस्टर्ब होगी, SOCIAL HEALTH इफेक्ट होगी students. Social and physical condition of the surrounding. अब सराउंडिंग की कैसी कंडीशन है, अब सराउंडिंग को आप समझो साफ सुथरा नहीं रख रहे तो वहाँ पे लोग नहीं आएँगे स्टूडेंट्स। सो ये भी एक फैक्टर है जो आपके SOCIAL HEALTH को डिपेंड करता है। लोग नहीं आएँगे तो आप लोगों से नहीं मिल पाएँगे, लोगों से नहीं मिल पाएँगे तो आपकी SOCIAL HEALTH जो होगी वो डिस्टर्ब होगी students. Social environment of the surrounding, तो ये भी सेम हो गया स्टूडेंट्स, आपका सोशल एनवायरनमेंट कैसा है सराउंडिंग में वो भी बहुत important. Residential area, residential area मतलब जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ पे कैसा सोसाइटी है, वहाँ का कैसा इन्वायरमेंट है, आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ के लोग कैसे हैं, वो भी SOCIAL HEALTH को इफेक्ट करता है। ये सब फैक्टर्स भी क्या होता है, SOCIAL HEALTH को इफेक्ट करेगा। वाटर, अब देखो स्टूडेंट्स वाटर भी SOCIAL HEALTH को इफेक्ट कर सकता है, क्योंकि वाटर एक बड़ा फैक्टर है स्टूडेंट्स। टॉयलेट्स, ये तो आपको ब-, पता ही होगा, टॉयलेट्स भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा, टॉयलेट नहीं है तो इफेक्ट कर रहा है। पॉलिटिकल कंडीशंस, वहाँ की पॉलिटिकल कंडीशंस कैसी हैं वो भी आपके सोशल, जैसे कि एक ही एरिया में दो तीन पार्टीज है तो क्या होंगे, लोग बढ़ जाएँगे, क्या होगा, लोगों के ग्रुप्स बन जाएँगे अलग-अलग। तो ये क्या हो रहा है, ये दूरियाँ बढ़ा रहे हैं लोगों के बीच में, क्या हो रहा है, दूरियाँ बढ़ रही हैं इनकी वजह से। प्लेग्राउंड्स, इसका भी सेम मैटर है, जैसे कि गार्डन्स का अगर एक प्लेग्राउंड रहेगा तो बहुत सारे लोग आ सकते हैं खेलने के लिए, और वही अगर छोटे-छोटे प्लेग्राउंड्स बहुत सारे रहेंगे तो लोग बढ़ जाएँगे फिर से। सोशल ट्रीटमेंट, अब सोशल ट्रीटमेंट क्या होता है स्टूडेंट्स, मतलब जैसे कि आप बीमार हैं तो आपसे लोग मिलने आएंगे, तो आप क्या होगा, थोड़ा सा आपको अच्छा लगेगा कि लोग मिल रहे हैं आ रहे हैं। तो ये क्या है, एक टाइप से एक सोशल ट्रीटमेंट है। मतलब आप लोग आ रहे हैं आपसे मिलने, आपको एक सांत्वना देंगे कि आप ठीक हो जाएंगे। तो ये क्या है, एक टाइप से सोशल ट्रीटमेंट है, मतलब आपको सोसाइटी ट्रीट कर रही है स्टूडेंट्स अच्छे से। सोशल सेफ्टी, सोशल सेफ्टी क्या होता है स्टूडेंट्स, आपके सोसाइटी में क्या सेफ्टीज़ हैं क्या नहीं है, ये भी क्या होता है, सोशल सेफ्टीज में आता है स्टूडेंट्स। फिर है स्टूडेंट्स ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़, आपके एरिया में आपकी लोकेलिटी में कैसी ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़, अगर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ अच्छी हैं तो लोग आएंगे जाएंगे, आपका SOCIAL HEALTH बनेगा स्टूडेंट्स। लोग आएंगे जाएंगे तो आपसे बातचीत होगी, आप उनसे इंटरैक्ट होंगे स्टूडेंट्स, और आपका SOCIAL HEALTH क्या होगा, इम्प्रूव होगा students. Education and job opportunities, अब आपके लोकेलिटी में एजुकेशन और जॉब्स की कैसी अपॉर्चुनिटी, उस पर भी आपका SOCIAL HEALTH depend होगा। अगर एजुकेशन और जॉब अपॉर्चुनिटी आपके लोकेलिटी में अच्छी है तो वहाँ पे लोग आएंगे, इंटरैक्ट होंगे आपसे और आपकी SOCIAL HEALTH क्या होगी, इम्प्रूव होगी। पर अगर ये नहीं होगी तो क्या होगा, अफेक्ट होगी आपकी SOCIAL HEALTH। Satisfying basic need of person, food, clothing, shelter, medicine. अगर आपके लोकेलिटी में ये पूरी चीज़ अवेलेबल है तो क्या होगा, वहाँ पे लोग एस्टेब्लिश होना स्टार्ट होंगे, लोग एस्टेब्लिश होंगे तो आप में क्या होगा, एक रिलेशन बनेगा, एक फ्रेंडली रिलेशन बनेगा और आप क्या होंगे, सोशली घुलने मिलने लगेंगे, सोशली उनसे बातचीत करेंगे और आपकी एक सोसाइटी फॉर्म होगी और इससे क्या होगा, आपका SOCIAL HEALTH improve होगा। पर अगर ये नहीं होता है, अगर ये नहीं, बेसिकली ये नहीं अवेलेबल होता है कहीं पे, तो क्या होगा, वहाँ पे SOCIAL HEALTH affect कर जाएगा स्टूडेंट्स। एजुकेशन सेम, एजुकेशन और जॉब अपॉर्चुनिटी जो है वो सेम एजुकेशन। तो ये सब चीज़ें हैं जो आपके SOCIAL HEALTH को अफेक्ट करती हैं। ये सब अगर नहीं रहेंगी तो ये क्या करेंगी, SOCIAL HEALTH को आज आपके अफेक्ट करेंगी। तो आपको मैंने SOCIAL HEALTH बताया। SOCIAL HEALTH होता क्या है स्टूडेंट्स, आपका सोसाइटी में एक इमेज, सोसाइटी में एक बिहेवियर, सोसाइटी में आपका बातचीत करने का तरीका, सोसाइटी में आपके रिलेशंस अच्छे होने चाहिए, तब जाके आप सोशली हेल्दी कहलाएंगे स्टूडेंट। साथ ही साथ आप फिजिकली और मेंटली भी क्या होने चाहिए, हेल्दी होने चाहिए। सो, ये है SOCIAL HEALTH स्टूडेंट्स। आगे देखते हैं क्या है, ये तो आपका इंट्रोडक्शन था स्टूडेंट्स, आगे देखते हैं। सो, Out of various aspect of social health, we thought about only one in the above mentioned activity. So बहुत सारे एस्पेक्ट्स हमने देख लिए जो SOCIAL HEALTH को क्या कर रहे हैं, अफेक्ट कर रहे हैं students. Social health is the ability of a person to establish relationships with other person. तो मैंने आपको पहले ही बोला SOCIAL HEALTH क्या होता है। SOCIAL HEALTH क्या है, पर्सन की एक एबिलिटी है, पर्सन का एक बिहेवियर है दूसरों के साथ रिलेशनशिप स्टेब्लिश करना, दूसरों को फ्रेंड्स बनाना, दूसरों से बात करना, किस तरह से वो दूसरों से बिहेव करेगा, ये एबिलिटी को, ये पर्सन्स के एबिलिटी को हम क्या बोलते हैं, SOCIAL HEALTH बोलते हैं स्टूडेंट्स। क्या बोलते हैं, SOCIAL HEALTH बोलते हैं। Ability to change one's own behavior according to changing social conditions is an important characteristic of social health. So students क्या है यहाँ पे एक बार फिर से पढ़ते हैं। Ability to change one's own behavior according to changing social conditions is an important characteristic of social health. मतलब क्या है स्टूडेंट्स यहाँ पे, एक बिहेवियर को या तो आप सोसाइटी के हिसाब से अपना खुद का बिहेवियर चेंज करते हैं, सोसाइटी के कंडीशंस के हिसाब से आपका खुद का बिहेवियर आप चेंज करते हैं, वो क्या है, एक टाइप का आपका कैरेक्टरिस्टिक्स है SOCIAL HEALTH बनाने का, खुद का आपका मेंटेन करने का। मतलब सोसाइटी की जो भी कंडीशन है, according to the changing social conditions is an important characteristic of social health. मतलब आप अपने बिहेवियर को, आप अपने एबिलिटी को, रिलेशनशिप बनाने के आपके एबिलिटी को आप चेंज करते हैं अपने सोसाइटी के कंडीशंस के हिसाब से, वो क्या है, एक अच्छा कैरेक्टरिस्टिक है, एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है आपका SOCIAL HEALTH मेंटेन करने के लिए students. Various factor like strong personality, having large number of friends and relatives, proper use of time during loneliness and with peer group, trust in others, respect and acceptance for others are important for good social health. तो अब यहाँ पे कुछ फैक्टर्स ये हैं जो आपके SOCIAL HEALTH को अच्छा कर सकता है, SOCIAL HEALTH को बढ़ा सकता है। तो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं स्टूडेंट्स? स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी, आपकी एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी होनी चाहिए, आपका एक इमेज होना चाहिए अपने सोसाइटी में कि आप हो करके। Having large number of friends and relative, आपका एक बड़ा फ्रेंड ग्रुप होना चाहिए, फ्रेंड सर्कल होना चाहिए, आपके रिलेटिव्स होने चाहिए। Proper use of time during loneliness, अगर आप अकेले हैं तो आप उस टाइम को अच्छे से यूज़ करें, या तो पढ़ने में यूज़ करें, या तो आप आपका जो भी हॉबीज़ है खेलने में यूज़ करें, जब आप अ-, अपना अकेला टाइम, अकेले में आप जब रहते हैं। और वो, अ, And with peer group. अब पीयर ग्रुप क्या होता है, आप अपने टाइम्स को पीयर ग्रुप्स के साथ भी कर सकते हैं। पीयर ग्रुप मतलब होता है स्टूडेंट्स, जैसे आप 18 एज के हैं तो आप पीयर ग्रुप मतलब क्या होगा, उस ग्रुप में सभी लोग 18 एज के होंगे, एक ही स्टेटस के होंगे स्टूडेंट्स, उसे क्या बोलते हैं, पीयर ग्रुप बोलते हैं। जैसे आपका एज 19 ग्रुप है तो आपके एज, आपके ग्रुप में क्या होंगे, 15 से लेकर 20 के बीच में सब लोग रहेंगे स्टूडेंट्स। सो उस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, पीयर ग्रुप रहते हैं। तो आप अपना टाइम पीयर ग्रुप्स के साथ भी बिता सकते हो, मतलब आपके एज के लोगों के साथ, आपके एज ग्रुप के लोगों के साथ। Trust in others, social health बनाने के लिए आपको दूसरों के ऊपर भरोसा भी करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। ऐसा नहीं है कि आप अपने फ्रेंड्स पे भरोसा ना करें, आपको अपने फ्रेंड्स पे भी भरोसा करना पड़ेगा, आपको एक ट्रस्ट बनाना पड़ेगा, तब जाके आपका SOCIAL HEALTH क्या होगा, इम्प्रूव होगा। Respect and acceptance for others are important for good social health. और आपको दूसरों की रेस्पेक्ट, और आपके ग्रुप में कोई नया आ रहा है तो उसे आपको एक्सेप्ट भी करना है, भले वो, अ, थोड़ा सा, अ, आपसे थोड़ा सा वो आपको नहीं जम रहा है तो भी आपको उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सो ये जब आप करेंगे तो क्या होगा, आपकी SOCIAL HEALTH इम्प्रूव होगी, SOCIAL HEALTH अच्छी होगी स्टूडेंट। सो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो आपके SOCIAL HEALTH को क्या करेगा, इम्प्रूव करेगा, आपको ज़्यादा इंटरेक्टिव बनाएगा अपने सोसाइटी में students. We have seen that various factor affect the, और हमने पीछे अब देखा था कि कुछ फैक्टर्स हैं जो SOCIAL HEALTH को, अ, अफेक्ट करते हैं, तो वही हम पढ़ने वाले हैं students. Factors disturbing the social health, तो ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो SOCIAL HEALTH को डिस्टर्ब करते हैं स्टूडेंट्स, तो देख लेते हैं। Competitions has increased in opportunity for education, employment and business due to increase in population. तो पहला फैक्टर हम पढ़ने जा रहे हैं स्टूडेंट्स, मेंटल स्ट्रेस। क्या है स्टूडेंट्स, मेंटल स्ट्रेस? आपके दिमाग पे तनाव जो होते हैं, आपके दिमाग, दिमाग पे जो तनाव होते हैं, जो टेंशन होता है, उस, वो कैसे आपके SOCIAL HEALTH को इफेक्ट करता है, वो हम देखने जा रहे हैं। Competition has increased in opportunities for education, employment and business due to increase in population. So students, जैसे जैसे पॉपुलेशंस बढ़ रहे हैं वैसे वैसे कॉम्पिटिशन्स बढ़ता जा रहा है। किसके लिए कॉम्पिटिशन्स बढ़ता जा रहा है स्टूडेंट्स? एजुकेशन के लिए कॉम्पिटिशन्स बढ़ रहा है, एम्प्लॉयमेंट्स के लिए काम के लिए कॉम्पिटिशन्स बढ़ रहा है, बिजनेस के लिए कॉम्पिटिशन्स बढ़ रहा है। तो ये सब कॉम्पिटिशन्स बढ़ते जा रहे हैं जैसे जैसे आपका पॉपुलेशन बढ़ते जा रहा है। Children are facing the problem of loneliness and mental stress due to reason like nuclear family and parents staying outdoor due to jobs. So students, simple है, अब चिल्ड्रंस जो होते हैं, चिल्ड्रंस जो होते हैं हमारे फ्यूचर होते हैं स्टूडेंट्स, तो वो क्या हो रहे हैं, वो एक टाइप से प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, अकेलापन का एक प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, जिनके वजह से उन पे एक मेंटल स्ट्रेस आ रहा है। अब वो अकेलेपन का जो प्रॉब्लम है वो कैसे फेस कर रहे हैं, तो ये कैसे होता है ना स्टूडेंट्स, जब पेरेंट्स और फैमिली क्या होते हैं, फैमिली जो होती है वो दूर दूर होती है स्टूडेंट्स, और जो पेरेंट्स होते हैं वो जॉब के वजह से उनसे दूर दूर होते हैं। तो इसके वजह से क्या होता है, जो बच्चे होते हैं, जो चिल्ड्रंस होते हैं, उनसे उनको वो लव नहीं मिल पाता, उनको वो फ्रेंड नहीं मिल पाते हैं जो उनको अपने फैमिली से मिलते हैं। जो पेरेंट्स होते हैं उनका वो लव नहीं पा पाते हैं, तो वो क्या होते हैं, वो लोनलीनेस फील करते हैं, वो अकेलापन फील करते हैं बार बार। There are many bindings on girls and excessive freedom for boys in some families. और कुछ फैमिलीज तो ऐसी हैं जहाँ पे गर्ल्स के लिए कुछ फ्रीडम ही नहीं दी जाती है। अब आपने अ, अ, अब जैसे कुछ मोमेडियन फैमिलीज होती है स्टूडेंट, जहाँ पे गर्ल्स को क्या होता है, कोई फ्रीडम्स नहीं दी जाती है और बॉयज़ को फुल्ली फ्रीडम होती है, तो ये गलत होता है स्टूडेंट्स। मैं सिर्फ मोमेडियन की नहीं बात कर रहा हूँ, ऐसे कुछ स्टेट्स भी हैं जैसे कि नागालैंड वगैरह में क्या होता है स्टूडेंट्स, वहाँ पे लड़कियों को कोई फ्रीडम नहीं होती है। अभी भी ऐसे बहुत सारे यूपी और बिहार में ऐसे बहुत सारे जगह हैं जहाँ पे लड़कियों को पढ़ने तक का फ्रीडम नहीं है स्टूडेंट्स। सो ये कुछ गर्ल्स के लिए बाइंडिंग्स होती हैं, कुछ रोक रोक्स होते, रोक टोक्स होते हैं स्टूडेंट्स जो उन्हें नहीं किया जाता, और जो बॉयज़ होते हैं उनको पूरी फ्रीडम दी जाती है। ऐसी कुछ फैमिलीज होती हैं students. Boys enjoy the concession from their domestic duties, whereas girls have a compulsion for the same on the pretext that should be used to it. So अब बॉयज़ के लिए क्या है स्टूडेंट्स, बॉयज़ एकदम फुल्ली फ्री होते हैं। क्या लिखा है यहाँ पे, boys enjoy the concession from their domestic duties. अब बॉयज़ का जो काम होता है, घर के काम, बाहर के काम जो भी होता है, वो उनमें क्या करते हैं, अपना फ्रीडम ढूंढ लेते हैं, उन्हें, उन्हें इंजॉय करते हैं, कंसेशन देते हैं। और जो गर्ल्स का होता है उन्हें वो कंपल्शन होता है स्टूडेंट्स। क्या होता है, वही काम करने के लिए अगर कोई गर्ल्स है, अ, समझो वो क्या करती, वो भाजी ले जाने मार्केट जाती, तो उसका कंपल्शन ये है कि वो सिर्फ मार्केट जाएगी, वेजिटेबल लेके वापस आएगी। और अगर वही बॉयज़ काम करता है तो वो मार्केट जाएगा, खाएगा पिएगा, मिलेगा जुलेगा अपने फ्रेंड से, या तो फ्रेंड्स के साथ जाएगा स्टूडेंट्स। सो ये क्या है, ये बॉयज़ का फ्रीडम है, बॉयज़ को एक टाइप से वो कंसेशन है, वो एंजॉय करते हैं। पर गर्ल्स के लिए सिर्फ एक कंपल्शन दिया जाता है, कंपलसरी आपको मार्केट में जाना है तो आप वेजिटेबल ही खरीदोगे, आप किसी से बात नहीं करोगे, ना किसी से इंटरेक्ट करोगे, आपको सिर्फ कंपल्शन दिया जाएगा। इसलिए यहाँ पे एक प्रीटेक्स्ट यूज़ किया, गर्ल्स के लिए एक प्रीटेक्स्ट यूज़ किया जाता है, should be used to it. क्या लिखा है यहाँ पे, should be used to it, मतलब ये गर्ल्स के लिए कंपल्शन है स्टूडेंट्स एक टाइप से कि आपको वैसे ही रहना है। क्या है स्टूडेंट्स, आपको वैसे ही रहना है जैसे उनको बोला जाएगा स्टूडेंट्स। मतलब यहाँ पे देखो ये सेंटेंस जो दिया है should be used to it, तो यहाँ पे कंपल्शन डाला है स्टूडेंट्स गर्ल्स के लिए कि आपको जो बोला जाएगा आपको वही करना है, वही यूज़ करना है जो आपको दिया जाएगा। सो, और उनको ऐसे ही बनाया जाता है स्टूडेंट्स, गर्ल्स को कैसा बनाया वो ऐसे ही बनाया जाता है। उनको जो फैमिलीज होती है जहाँ पे गर्ल्स को फ्रीडम नहीं दी जाती वहाँ पे उन्हें बचपन से ही वैसे ही बनाया जाता है। Should be used to it, क्या बनाया जाता है उसमें, उन्हें should be used to it मतलब आपको जो बोला जाएगा वो आपको करना है और वैसी ही आपको आदत बनानी है आगे भी। सो, इसका मतलब यही है, should be use to it का मतलब यही है कि आपको वैसे ही आगे भी चलना है जैसे आपको अभी बताया जा रहा है स्टूडेंट्स, और आपको इसकी आदत बना लेनी है। Do you see the advertisement about increasing awareness on avoiding the discrimination between girls and boys or sister and brother in some same family on choice for fresh leftover food learning medium? So students, अब आपने कुछ एडवर्टीजमेंट देखे होंगे। अब भी, अ, जब पाँच छः साल पहले की बात है स्टूडेंट्स, गर्ल्स को बहुत फ्रीडम नहीं हुई कहते, पर जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ती गई, जैसे जैसे हम एडवर्टीजमेंट करते गए कि डिस्क्रिमिनेशन जो भेदभाव हो रहा है लड़कों और लड़कियों में, अ, भाई और बहनों में, वो कम किया जाएगा स्टूडेंट्स। सो अभी कुछ फैमिलीज कैसे करती हैं स्टूडेंट्स, जो बचा हुआ खाना रहता है वो गर्ल्स को देती हैं और जो फ्रेश खाना रहता है वो बॉयज़ को देती हैं। लर्निंग मीडियम मतलब गर्ल्स को मराठी या हिंदी मीडियम में लोग डालते हैं, सरकारी स्कूल में डालते हैं, पर बॉयज़ को इंग्लिश मीडियम में डाला जाता है। इंग्लिश मीडियम में उनका एडमिशन होता है, प्राइवेट स्कूल में उनका एडमिशन होता है। तो ये सब डिस्क्रिमिनेशन अब नहीं होने चाहिए स्टूडेंट्स, इसके लिए अवेयरनेस हो रहा है, एडवर्टीजमेंट किए जा रहे हैं students. In society too, adolescent girls have to unnecessarily face the problem like teasing and molestations. So students, अभी जो एडोलसेंट गर्ल्स होते हैं, एडोलसेंट गर्ल्स मतलब होता है जो, अ, चाइल्ड से अडल्ट ग्रुप में जा चुके हैं, 18 प्लस हो चुके हैं, उन्हें हम बोलते हैं एडोलसेंट गर्ल्स, जो यंग होते हैं स्टूडेंट्स। तो उन्हें एक अननेसेसरी बिना वजह का एक प्रॉब्लम फेस करना पड़ा, जैसे कि टीजिंग्स हो गया, मतलब उन्हें परेशान किया जाता है जब वो अकेले रहते हैं। मोलेस्टेशंस, उन्हें, अ, ये भी परेशान किया जाता है स्टूडेंट। मोलेस्टेशन मतलब होता है स्टूडेंट्स, तो परेशान किया जाता है उन्हें। और टीजिंग मतलब भी क्या होता है, उन्हें, अ, परेशान किया जाता है, सताया जाता है स्टूडेंट्स। सो ये सब क्या है, अ, ये सब कुछ प्रॉब्लम्स जो गर्ल्स होती हैं वो अननेसेसरीली फेस करती, बिना वजह का फेस करती हैं, उनकी कोई गलती यहाँ पे नहीं होती, फिर भी उन्हें परेशान किया जाता है, उन्हें फैमिली से परेशान किया जाता है। तो ये सब कुछ प्रॉब्लम्स हैं गर्ल्स के लिए। Girls are facing the problem of stress due to such gender equality. तो जेंडर इनइक्वालिटी भी एक बड़ा प्रॉब्लम है गर्ल्स के लिए कि हम भेदभाव करते हैं स्टूडेंट्स।
गर्ल्स को हम अच्छे से नहीं ट्रीट करते हैं, गर्ल्स को हम अच्छे से नहीं पढ़ाते हैं। तो ये क्या है, एक टाइप से जेंडर इनइक्वालिटी जो अभी के टाइम में धीरे धीरे हटते जा रही है। सिटीज़ से हट चुकी हैं स्टूडेंट्स, पर कुछ गांव ऐसे भी है जहाँ तक हमारा लॉ नहीं पहुँच पाती, हमारी पुलिस नहीं पहुँच पाती है, और पहुँच भी जाती है तो वो क्या करते हैं, उन्हें नहीं मानते, हमारे लॉज को नहीं मानते हैं स्टूडेंट्स। सो ऐसी बहुत सारे अभी भी स्टेट्स हैं, बहुत सारे ऐसी फैमिलीज हैं students. Nowadays everyone has a face the stress due to ever increasing disorder, crime and violence. तो अभी के टाइम में तो क्या हो रहा है स्टूडेंट्स, कुछ चीज़ें हट रही है, वो अच्छी बात है स्टूडेंट्स, पर कुछ चीज़ें यहाँ पे बढ़ रही हैं जो कि एक मेंटल स्ट्रेस बढ़ा रही हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि डिसऑर्डर्स, कुछ बीमारियाँ बढ़ रही हैं, क्राइम्स, क्राइम्स बढ़ते हैं, वॉयलेंस बढ़ रहा है स्टूडेंट्स। तो ये सब क्या है, कुछ ऐसी चीज़ें जो हर लोगों को, हर, हर एक इंसान को, हर एक पर्सन्स को क्या कर रही हैं, इफेक्ट कर रही हैं। कुछ बीमारियां पर्सन्स को इफेक्ट कर रही हैं, कुछ क्राइम्स इफेक्ट कर रहे हैं, कुछ वॉयलेंस इफेक्ट कर रही हैं पर्सन्स को। तो इससे क्या हो रहा है, उनके दिमाग में टेंशन्स बढ़ रहा है, उनका मेंटल हेल्थ खराब हो रहा है, उनके, उन पे मेंटल स्ट्रेस आ रहा है students. At the same time people looking at this as a fast and easy way of making money. So अब इसे कुछ लोग क्या सोच रहे हैं, ये एक इजी और अच्छा तरीका है पैसे बनाने का। अब डिसऑर्डर्स हो गया, आप जाएंगे हॉस्पिटल, हॉस्पिटल क्या करेगी, आपसे पैसे लेगी। क्राइम, चोरी करते हैं लोग, उससे पैसे कमाते हैं। तो ये चोर क्या सोचते हैं कि चोरी करना, करना एक इजी और फास्ट तरीका है पैसे कमाने का। डिसऑर्डर हो गया, आपको बीमारी होगी तो हॉस्पिटल पैसे लेंगे। वॉयलेंस, गुंडागर्दी से आपसे पैसे लूटे जाएंगे। तो ये सब क्या है स्टूडेंट्स, ये सब एक इजी और फास्ट तरीका माना जा रहा है कुछ लोगों से सो पैसे कमाने का। At the same time people looking at the fast and easy way of making money may become scapegoats and become part of such system. अब बात आती है स्टूडेंट्स, कुछ लोग स्केप गोट्स बन जाते हैं। अब स्केप गोट्स का मतलब पहले मैं आपको वर्ड का मतलब समझाता हूँ कि स्केप गोट्स मतलब होता क्या है। स्केप गोट्स मतलब होता था पहले के टाइम में, अ, कुछ गोट्स जो होते थे जिनका यूज़ नहीं होता था, उन्हें कहाँ भेज दिया जाता था, जंगल्स में, वाइल्ड में भेज दिया जाता था। और उनको बिना वजह का उन्हें क्या, क्या किया जाता, वाइल्ड में भेज दिया जाता। क्यों भेजा जाता था? क्योंकि वो जो प्रीस्ट होते थे, जो चर्च के प्रीस्ट होते थे, वो उन्हें बोलते थे कि उन्हें वाइल्ड में भेज दिया जाए बिना वजह का, ताकि वहाँ के जो, अ, शेर वगैरह हैं, जो वहाँ के वाइल्ड एनिमल, उन्हें खा जाए। तो यहाँ पे स्केप गोट्स मतलब क्या होता है? स्केप गोट्स यहाँ आपका, ये इस सेंटेंस के हिसाब से इसको स्केप गोट का मतलब क्या है, आपके बिना गलती किए आपको सज़ा दी जाएगी।
आपकी कोई गलती भी नहीं होगी तो भी आपको ब्लेम किया जाएगा स्टूडेंट्स। सो ऐसे भी हो जाता है, मतलब क्राइम कोई और करेगा, नाम किसी और के ऊपर आएगा स्टूडेंट्स, ब्लेम किसी और के ऊपर आएगा। तो ये भी होता है स्टूडेंट्स, और ये एक पार्ट बन चुका है सिस्टम का। ऐसे होता है स्टूडेंट्स, जैसे कि कोई पॉलिटिशियंस होता है वो क्राइम करता है पर नाम किसी और के ऊपर आता है स्टूडेंट्स, किसी नॉर्मल पर्सन के ऊपर आता है जो कुछ नहीं कर सकता है, जो प्रशासन का कुछ नहीं कर सकता, उसके ऊपर नाम आता है। ये होता है स्टूडेंट्स। सो इसमें क्या होता है, वो पर्सन स्केप गोट बन जाता है, मतलब जिसकी गलती भी नहीं है वो ब्लेम हो जाता है स्टूडेंट्स। सो इससे क्या होता है, इससे मेंटल स्ट्रेस बढ़ता है, वो, वो जो बंदा है वो सुसाइड भी कर सकता है students. This is the deadly effect of social illness. तो ये एक इफेक्ट है जब हमारे SOCIAL HEALTH को क्या हो जाती है, कोई बीमारी लग जाए। सोशल इलनेस मतलब आपकी सोसाइटी अब क्या हो चुकी, इल हो चुकी, बीमार हो चुकी है, तो ये एक डेडली इफेक्ट है स्टूडेंट्स। ये सब क्या है, ये सब सोशल को बीमार करने वाले हैं, सोसाइटी को बीमार कर रहे हैं स्टूडेंट्स। जो डिसऑर्डर्स है, क्राइम्स है, वायलेंस, ये सब क्या हो रहे हैं, सोसाइटी को बीमार कर रहे हैं, सोसाइटी को ख़राब कर रहे हैं, उनकी हेल्थ ख़राब कर रहे हैं स्टूडेंट्स। सो इससे क्या होता है स्टूडेंट्स, एक मेंटल स्ट्रेस बढ़ता है पर्सन के दिमाग में, एक टेंशन बढ़ती है, जिसके वजह से उसका, अ, मेंटली वो क्या होता है, डिस्टर्ब होता है। और कोई पर्सन अगर मेंटली डिस्टर्ब है तो वो क्या होता है, वो अच्छे से इंटरैक्ट नहीं हो पाएगा सोसाइटी में, और अच्छे से सोसाइटी में इंटरैक्ट ना नहीं हो पाएगा तो क्या होगा, उसकी SOCIAL HEALTH इफेक्ट होगी स्टूडेंट्स। अब देखते हैं एडिक्शंस। तो एडिक्शंस का मतलब समझना, एडिक्शन का मतलब लत, किसी की आपको हैबिट लगे, चाहे वो अच्छी हो बुरी हो, उसे हम क्या बोलेंगे, एडिक्शंस बोलेंगे students. Peer group influence is stronger in a case of adolescents. अब स्टूडेंट्स एडोलसेंस के टाइम जब आप 18 ग्रुप के होते हैं, जब आप 15 टू 20 के एज में होते हैं, वो एडोलसेंस ग्रुप होता है, तो उस टाइम पे जो आपका ग्रुप होता है, पीयर ग्रुप मतलब आपके एज के जो ग्रुप होते हैं, आपके एज वाले जिसमें लोग होते हैं, अ, वो ज़्यादा इन्फ-, मतलब आप उन, उनसे ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। जो आपके पीयर ग्रुप्स में होता है आप उनके साथ ज़्यादा रहते हैं जब आप अपने एडोलसेंट्स एज में होते हैं। जब आप 15 टू 20 के एज में होते हैं तब आप अपने, अपने जैसे लोगों के साथ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं students. Adolescents always prefer the company of friend and follow their good or bad habit instead of following advice of parents and teacher. और ये टाइम में क्या होता है ना स्टूडेंट्स, जो एडोलसेंस का पीरियड होता है आपका 15 टू 22 का जो एज होता है ना स्टूडेंट्स, उसमें आप ज़्यादातर के अपने फ्रेंड्स के साथ रहते हो और उन्हीं हैबिट्स को, चाहे वो अच्छी हो चाहे बुरी हो, आप उन्हीं हैबिट्स को फॉलो करेंगे जो आपके फ्रेंड्स फॉलो करते हैं। बल्कि आप एडवाइस भी नहीं सुनते हैं, आप किसी की एडवाइस भी नहीं फॉलो करते हैं, अपने पेरेंट्स की भी एडवाइस उस टाइम पे नहीं फॉलो करते हैं, टीचर्स की भी एडवाइस उस टाइम पे आप नहीं फॉलो करते हैं। आप सिर्फ अपने फ्रेंड्स के साथ रहना पसंद करते हैं और वही आदत आप फॉलो करते हैं, चाहे वो अच्छी हो चाहे बुरी हो, जो आपके फ्रेंड्स की आदत है आप वही आदत को लेके चलते हैं स्टूडेंट्स।
Children in their early age try upon tobacco, cigarette, gutka, alcoholic drink, drug etcetera. अब समझो आपका जो फ्रेंड सर्कल है, आपके एडोलसेंस एज में आपका जो फ्रेंड सर्कल है वो ख़राब है स्टूडेंट्स, वो अच्छा नहीं है, तो आपको ऐसी लत लग सकती है आपके अर्ली एज में भी ऐसी आपको लत लगी, जैसे आपको तंबाकू खाने की लत लग जाएगी, सिगरेट पीने की लत, गुटखा, पान जो भी है वो खाने की आपको लत लग जाएगी, वाइन्स वगैरह, अल्कोहल वगैरह ड्रिंक करने की, ड्रग्स लेने की लत आपको लग सकती है। Due to either peer group pressure और symbol of high standard living और as a imitations of elders. So students, ये किस, ये कैसे होता है, ये लत आपको कैसे लगी? Peer group pressure. Peer group pressure मतलब जिस ग्रुप में आप रह रहे हैं तो वो ग्रुप क्या होगा, आपके एज ग्रुप का होगा, उसे ही हम क्या बोलेंगे, पीयर ग्रुप। अब पीयर ग्रुप प्रेशर क्या होगा, अब आपका एक फ्रेंड है जो बैड हैबिट पे है, आपके ग्रुप में आपका फ्रेंड है बैड हैबिट में, वो क्या बोलेगा पहले दिन आपको क्या बोलेगा, अरे पी ले, आपको क्या बोलेगा, सिगरेट पिलाएगा आपको, पहले दिन पिलाएगा, दूसरे दिन पिलाएगा, तीसरे दिन पिलाएगा, आपको चौथे दिन से आदत हो जाएगा, आप उससे मांग के पियोगे। आप क्या करोगे, आप उसे मांग के पियोगे। पहले आप नहीं पी रहे थे, जब वो पिला रहा था आप नहीं पी रहे थे, पर आपने उसके प्रेशर में पी लिया। यही है पीयर ग्रुप प्रेशर। आपको क्या कर रहा है, प्रेशराइज कर रहा है, आपको क्या बोल रहा है, पीना है पीना है, मैं पी रहा हूँ तू भी पी। तो ये च-, ये होता है। अल्कोहल भी सेम, तो आपका फ्रेंड बोलेगा चल पीते हैं, जाते हैं, मज़े करते हैं, तो ये सब क्या है, ये आपके ऊपर एक पीयर ग्रुप प्रेशर आ रहा है स्टूडेंट्स। पहले दिन आप पियोगे, दूसरे दिन पियोगे, तीसरे दिन पिलाएगा, चौथे दिन आप उससे मांग के पियोगे, चौथे दिन नहीं देगा तो आप खरीद के पियोगे। क्यों? आपको हैबिट हो गया, आपको एडिक्शन हो चुका है स्टूडेंट्स उसका। सिंबल ऑफ हाई स्टैंडर्ड। अब, अब ये सब क्या होता है, सिगरेट्स जो होते हैं, अल्कोहलिक ड्रिंक्स होते हैं, ये क्या होते हैं, बड़े लोग भी पीते हैं। तो जो बड़े लोग होते हैं उन्हें क्या होता है, ये अपनी, अ, जो स्टेटस दिखाने के लिए पीते हैं, वाइन्स पीते हैं, वो महँगा सिगरेट पियेंगे, वो क्या अपना एक स्टेटस दिखाने के लिए पीते हैं, हाई स्टैंडर्ड दिखाने के लिए वो पीते हैं। लिविंग और as an imitation of elders. और एक और चीज़ से आपको आदत लग सकती है, जैसे आपके घर में जो एल्डर्स हैं, आपके जो बड़े हैं स्टूडेंट्स, वो सिगरेट पीते हैं, अल्कोहल पीते हैं, तो धीरे-धीरे आपको भी, आप भी उनकी तरफ अट्रैक्ट होते जाएँगे और आप भी, आपको भी वो आदत हो जाएगी, आपको भी वो एडिक्शंस हो जाएगा students. However it may lead to addiction to such deadly substances. तो इसके वजह से क्या होता है स्टूडेंट्स, आप किसी, किसी का हैबिट बना लेते हो, किसी का एक एडिक्शन बना लेते हो, जो जैसे कि टबैको, जो सिगरेट्स, गुटखा, जो ये आपके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, ये डेडली होते हैं स्टूडेंट्स। अगर ज़्यादा आप लेते हैं तो डेडली और कैंसर्स होते हैं स्टूडेंट्स। सो ये सब एडिक्शंस क्या है, डेडली सब्सटेंस के एडिक्शंस हमें नहीं लगने चाहिए, पर ये लग जाते हैं स्टूडेंट्स एडोलसेंस ग्रुप में, जब आपका ग्रुप अच्छा ना हो students. Temporary intoxicating drugs of plant origin and some chemical may permanently damage the human nervous system, muscle system, heart etcetera. तो जो टबैको, सिगरेट्स, गुटखा होते हैं वो कैसे होते हैं स्टूडेंट्स, वो प्लांट ओरिजिन से बनाए जाते हैं, जो, अ, ये सब जो ड्रग्स होते हैं ये सब किससे बनाए जाते हैं? प्लांट्स ओरिजिन से बनाए जाते हैं, कुछ केमिकल से बनाए जाते हैं, जो क्या कर सकते हैं, आपके नर्वस सिस्टम को परमानेंटली डैमेज कर सकते हैं, मसल सिस्टम को परमानेंटली डैमेज कर सकते हैं, हार्ट को परमानेंटली डैमेज कर सकते हैं students. Earlier we have studied the carcinogenic effect of tobacco containing substance on mouth and lungs. So इससे, इससे पहले आपने पढ़ा होगा, इससे पहले क्लासेस में आपने पढ़ा होगा कि जो टबैको और जो कुछ, अ, अदर सब्सटेंस है, अ, वो क्या होते हैं स्टूडेंट्स, माउथ और लंग को कैंसर पहुंचा, कैंसर, कैंस-, कैंसरोजेनिक इफेक्ट मतलब क्या होता है, जिससे आपको कैंसर हो जाए। कैंसरोजेनिक मतलब क्या होता है, ऐसा सब्सटेंस जिससे आपको कैंसर हो सकता है। तो टबैको क्या है, टबैको में ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो आपको कैंसर पहुंचा सकते हैं, माउथ और लंग कैंसर आपको हो सकता है टबैको से स्टूडेंट्स। सो इससे क्या होगा स्टूडेंट्स, आप अकेलापन, अकेला रहना पसंद करेंगे। अब आप टबैको, सिगरेट, गुटखा खा रहे हैं तो आप अपने पेरेंट्स के सामने थोड़ी ना खाएंगे, आप अकेले रहेंगे, अकेले पियेंगे, अकेले खाएंगे। तो इससे क्या होगा स्टूडेंट्स, इससे आपका SOCIAL HEALTH डिस्टर्ब हो रहा है, आप किसी से इंटरैक्ट ही नहीं कर रहे हो। अगर आप नशे में हो तो आप किसी के सामने जाओगे ही नहीं, अकेले रहोगे, क्योंकि आपको पता है उसे पता चल जाएगा। तो आप किसी से इंटरैक्ट नहीं करोगे तो क्या होगा, आपकी SOCIAL HEALTH इंप्रूव नहीं होगी, इफेक्ट कर जाएगी आपकी SOCIAL HEALTH स्टूडेंट्स। सो आगे देखते हैं। सो आगे जो है वो है incurable disease. So incurable disease है तो देख लेते हैं इसको भी। Factors like ignorance towards the people with incurable diseases like AIDS, TB, leprosy and mental disorder as well as old person leads to increase in old age homes and such factors also may cause harm to SOCIAL HEALTH. अब क्या होता है स्टूडेंट्स, इनक्योरेबल डिजीज मतलब होता है जो डिजीज का क्योर ना हो, जो डिजीज की मेडिसिन ना हो, दवाएं ना हो, कुछ क्योर ना हो, उसे हम क्या बोलते हैं, इनक्योरेबल डिजीज बोलते हैं। अब क्या होता है स्टूडेंट्स, कुछ पीपल्स जो कुछ पर्सन्स को जैसे कुछ डिजीज हो गए जो क्योर नहीं किए जा सकते, एड्स हो गया, टीबी, टीबी का इलाज आ चुका है स्टूडेंट्स, पर पहले के टाइम में टीबी का इलाज नहीं था। लेप्रोसी हो गया, लेप्रोसी में क्या हो जाता है, आपके हाथ जो होते हैं ऐसे हो जाते हैं, ऐसे हो जाएंगे आपके हाथ, फिंगर्स ऐसे मुड़ जाएंगे, आपकी जो स्किन है वो ऐसे सिकुड़ जाएगी स्टूडेंट्स, हर जगह की स्किन क्या होगी, सिकुड़ जाएगी स्टूडेंट्स। सो ये लेप्रोसी होता है स्टूडेंट्स। मेंटल डिसऑर्डर, मेंटली जो, अ, अ, जैसे जिसे हम बोलते हैं मेंटली डिस्टर्ब हो चुका है, अ, तो ऐसी जो बीमारी होती है या तो ओल्ड पर्सन स्टूडेंट्स, इनके वजह से क्या हो रहा है, अ, इनको इग्नोर करते हैं पर्सन्स, इनके फैमिली वाले इनको इग्नोर करते हैं, तो इसकी वजह से क्या होता है, वो कहीं भी उन्हें छोड़ देते हैं, उनके फैमिली वाले क्या करेंगे, कहीं भी उन्हें छोड़ देंगे। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, ओल्ड एज होम्स बढ़ते जा रहे हैं। मतलब ओल्ड एज होम्स लोग क्या करते हैं, ट्रस्ट क्या करती है, एन जो एन जी ओज होते हैं वो क्या करते हैं, ओल्ड एज होम्स बनाते हैं स्टूडेंट्स और उन्हें रखते हैं। तो इससे क्या हो रहा है स्टूडेंट्स, इससे ये सब लोग क्या हो रहे हैं, डिस्टर्ब हो रहे हैं। जिन्हें ये बीमारी हो चुकी, जो ओल्ड हो चुकी हैं, ये सब लोग क्या हो रहे हैं, डिस्टर्ब हो रहे हैं। ये किसी से इंटरैक्ट नहीं कर पा रहे, अपने फैमिली में नहीं इंटरैक्ट कर पा रहे, अपने सोसाइटी में नहीं इंटरैक्ट कर पा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है स्टूडेंट्स, आपका उनका जो SOCIAL HEALTH है वो इफेक्ट हो रहा है स्टूडेंट्स। आपका भी SOCIAL HEALTH क्या होगा, इफेक्ट होगा, क्योंकि आप उनसे नहीं इंटरेक्ट कर रहे हैं, आप उन्हें अपना रिलेशनशिप नहीं बना पा रहे हैं उनसे। मतलब इसका मतलब क्या है, आप सोशली हेल्दी नहीं हैं। जब आप किसी से इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे, किसी से SOCIAL HEALTH नहीं बना पाएंगे, किसी से रिलेशनशिप, किसी से, किसी को फ्रेंड नहीं बना पाएंगे, तो क्या होगा, आपका SOCIAL HEALTH क्या होगा, इफेक्ट होगा, भले वो किसी भी रीज़न से हो स्टूडेंट्स। सो इस वीडियो में इतना ही है स्टूडेंट्स। सो I hope आपको ये दो फैक्टर समझे होंगे, मेंटल स्ट्रेस और एडिक्शन स्टूडेंट्स। सो इस वीडियो में इतना ही है students, SOCIAL HEALTH।
So thank you students, मिलते हैं अगले वीडियो में।